जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ गुप्त नवरात्रि में गुप्त तरीके से काली माता को अपने घर में ये तीन चीज़ ज़रूर चढ़ा देना, माता बात करने लगेगी आपसे। जी हाँ भक्तों, अगर आपके ऊपर काली माता की सवारी आती है लेकिन वह सवारी बोलती नहीं है, अगर आप भी माँ काली से बात करना चाहते हैं लेकिन आपकी बात हो नहीं पाती है, तो कुछ ऐसे काली माता के भक्त हैं और अन्य देवियों के जिसकी वो पूजा पाठ कर रहे हैं, जिसकी मान्यता कर रहे हैं, जैसे मैं हूँ माँ काली की करती हूँ, ठीक है। तो अब मेरे को किससे बात करनी है? अगर मैं कुछ भी पूछना चाहूँगी अपने लिए या बाहर वाले के लिए या अपने घर बार के, अपनी फैमिली के लिए, तो मैं किससे पूछूँगी? माँ काली से पूछूँगी, क्योंकि मैं उनकी सबसे ज़्यादा मान्यता करती हूँ, उनकी सबसे ज़्यादा पूजा पाठ करती हूँ। तो इसी तरह से अनेक भक्त माता काली के हैं जो माँ काली की मान्यता पूजा पाठ करते हैं। तो उन्हीं भक्तों को माता से कभी-कभी बात भी करने का मन करता है, बात करने का दिल करता है उनका, और वो बात करने के लिए बड़ी-बड़ी पूजा पाठ, मंत्र जाप, गुरु धारण भी करा लेते हैं, गुरु से ज्ञान भी लेते हैं, लेकिन तब भी इतना कुछ करने के बाद माता काली उनसे बात नहीं करती है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके ऊपर पूजा पाठ से या मंदिर जाने से ही सवारी आ जाती है काली माता की, लेकिन वह सवारी पहले बोलती थी, अब नहीं बोलती है, या फिर शुरू से बोलती ही नहीं है, बस खेलती रहती है। अगर इस तरह की चीज़ें आपके साथ हो रही है तो अब आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ गुप्त नवरात्रि के तीन चीज़ जो आपको काली माता को पूजा पाठ में चढ़ानी है। कहने का मतलब है जिस दिन का पहला नवरात्र होगा, ठीक है, उसी दिन, और या अगर आप पहले नवरात्रे पे नहीं चढ़ा पाए तो लास्ट नवरात्रे पे, जैसे कि नौमी वाले दिन, आपको काली माता को ये तीन चीज़ें ज़रूर चढ़ानी है। यदि ये तीन चीज़ें काली माता को आपने चढ़ा दी तो देख लेना जो सवारी आपके ऊपर आती है बोलती नहीं है, वो सवारी भी बोलेगी। उसी के साथ साथ काली माता से जो जो लोग बात करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं अपने लिए या अपने घर के लिए या अपने फैमिली मेम्बर के लिए, तो वह लोग भी आसानी से काली माता से बात करके उनसे सब कुछ पूछ सकते हैं। लेकिन ये जो सुनहरा मौका आप लोगों के लिए आया है, ये गुप्त नवरात्रि के समय ही आया है। गुप्त नवरात्रि के समय आपको काली माता को ये तीन चीज़ें चढ़ानी है जो जो मैं वीडियो में बताऊंगी। अगर आप पहले दिन नहीं चढ़ा पाए तो लास्ट दिन भी आप चढ़ा सकते हैं, जिस दिन का नवरात्रि का लास्ट दिन होगा। तो चलिए भक्तों, मैं आप सभी को पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। पर बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, बेल आइकन कॉल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो देखिए भक्तों, अगर आप चाहते हैं काली माता को गुप्त नवरात्रि के समय उनसे बात करना या नवरात्रि के बाद ही बात करना चाहते हैं, जैसे भी आप काली माता से अगर बात करना चाहते हैं तो तीन चीज़ें बताऊंगी जो आपको गुप्त नवरात्रि के समय और गुप्त तरीके से काली माता को अपने घर के मंदिर में चढ़ानी है। जितने भी काली माँ के सच्चे भक्त हैं, जो माता जी से बात करना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं अपने लिए, तो वही भक्त इस कार्य को करें। और यहाँ तक कि आपको बताऊँ, ये भी बताऊंगी मैं वीडियो में किस तरह से आपके पास माता आएगी और आपको बताएगी, सब कुछ बताऊंगी। लेकिन पहले बता देती हूँ वो तीन चीज़ें क्या हैं जो आपको अपने घर में गुप्त नवरात्रि के पहले दिन या लास्ट दिन में गुप्त तरीके से चढ़ानी है। तो पहली चीज़ है, माँ काली को गुप्त नवरात्रि के पहले दिन या फिर लास्ट वाले दिन आप अपनी श्रद्धा से माता के लिए पानी वाला नारियल लाएं और माता को वो चढ़ाएं। ठीक है, वो कैसे चढ़ाना है, माता जो आपके घर का मंदिर है उसके नीचे तोड़ के, और जो पानी बचेगा वो पानी आपको माता को चढ़ाना है अग्यारी पर या कपूर पर। ठीक है, इस तरह से आपको पानी की भेंट, मतलब पानी वाले नारियल की भेंट चढ़ानी है। दूसरी चीज़, माता काली को सात नींबू काट के चक्कू से भेंट दें, पहले नवरात्रे पे या फिर लास्ट के नवरात्रे पे। तीसरी चीज़, काली माता के लिए एक मीठा पान बनवा के लाएं दुकान से। वो भी पान ऐसा होना चाहिए कि साबुत डंडी का होना चाहिए, उसके अंदर साबुत साबुत दो लौंग लगी होनी चाहिए। अगर मान लो वो लौंग भी नहीं लगाता तो आप अपने घर से ही दो लौंग साबुत साबुत उसमें लगा लेना। तो इसी तरह से आप लोगों को ये तीन चीज़ें हैं जो जो मैंने बता दी हैं, वही चीज़ें आप लोगों को काली माता को गुप्त नवरात्रि के दिन और गुप्त तरीके से लगानी है। और इस चीज़ के बारे में आपको किसी भी चीज़ के बारे में आपको बताना नहीं है कि पूजा पाठ कैसे करेंगे, कुछ भी नहीं बताना है। जैसे जैसे आप करते हैं बस वैसे ही करें। लेकिन ये तीन चीज़ याद से ज़रूर लगा देना। जो सवारी आपसे बात नहीं करती है वो भी बात करेगी, और जो सवारी आपके शरीर में खुल के नहीं आती है वो सवारी भी खुल के आएगी। ये मेरी गारंटी है आप सभी भक्तों के साथ। आप ये काम ज़रूर कर लेना और गुप्त तरीके से करना। अगर आप किसी को बताएंगे तो इस ये चीज़ आपकी खंडित हो जाएगी, फिर इसमें आपको सफलता नहीं मिलेगी। चुपचाप से गुप्त तरीके से गुप्त नवरात्रि के पहले दिन या फिर आखिरी दिन, नौवें दिन में, तब आप ये कार्य ज़रूर कर लें। तो चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।